नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा बारह सौ बत्तीस किलोमीटर या फिर बारह सौ बत्तीस किलोमीटर या फिर बारह बत्तीस किलोमीटर, जो भी आप मर्जी से कह सकते हो इस डॉक्यूमेंट्री के बारे में, या आप इसे शॉर्ट मूवी कह सकते हो। और इस डॉक्यूमेंट्री को बनाया विनोद कपरी ने। और ये जो डॉक्यूमेंट्री है वो बेस्ड है कि जब लॉकडाउन हुआ था भारत में, संपूर्ण भारत में जब लॉकडाउन लगाया गया था कोविड नाइन्टीन को रोकने के लिए, उस वक्त जो मजदूर वर्ग के लोग थे उनको कौन कौन सी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी थी और उन्होंने कैसे सर्वाइव किया था। ये सारी चीज़ें वैसे हमने न्यूज़ के अंदर और बहुत सारी वीडियोस के अंदर जो यूट्यूब पर अवेलेबल है उसमें देखी और सुनी भी थी। लेकिन इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर सात लेबर, सात माइग्रेंट लेबर जो है दिल्ली से सासरा जो बिहार में है, टोटल डिस्टेंस जो है वो बारह सौ बत्तीस किलोमीटर, और इस डिस्टेंस को वो साइकिल के ऊपर कवर करते हैं। और अपनी इस जर्नी में उनको क्या क्या प्रॉब्लम होती है, उनको पुलिस कैसे ट्रीट करती है, इन सब चीज़ों को इस मूवी के अंदर या इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर दिखाया गया है। नो डाउट कि लॉकडाउन के दौरान कितने सारे लोगों को पलायन करना पड़ा था, अपने राज्य में जाना पड़ा था, अपने कमाने की जगह को छोड़कर अपने घर पे जाना पड़ा था। लगभग तीन करोड़ लोगों को अपनी एक जगह से जाकर दूसरी जगह, यानी अपने जहां पर वो कमा रहे थे उसको छोड़कर अपने घर जाना पड़ा। इतना इतनी बड़ी संख्या में लोग गए थे, आवाजाही हुई थी। और इन सब में सबसे ज्यादा जो जनसंख्या रही है वो उत्तर प्रदेश और बिहार के लोगों की रही है, मतलब वो ज्यादा माइग्रेंट लेबर्स सामने आए हैं उभर कर। और इनकी काफी दयनीय स्थिति दिखाई गई इन सात लेबर्स ने जब इनके बातचीत की जा रही थी तो इन्होंने बताया कि जैसे उनका पुलिस से इंटरेक्शन होता है तो पुलिस इनको गालियां देती है, इनको मारती है। तो इवन यहाँ पर गरीब और अमीर का इन्होंने बताया कि अगर हम गरीब हैं तो हमको ऐसे ट्रीट किया जाता है। और इसमें दिखाया भी जाता है उन सब चीज़ों को कि एक पुलिस वाले से बहस भी होती है इसके अंदर, डॉक्यूमेंट्री के अंदर देखने को मिलता है। और भी बहुत सारे जो प्रशासनिक अधिकारी होते हैं, जो सरकारी अधिकारी होते हैं, वो कैसे इन लोगों के साथ कैसा व्यवहार करते हैं कि ये आते हैं, इनको स्टेडियम में रखते हैं, इनको चेकअप करते हैं, लेकिन स्टेडियम में रहने की जगह को देखो तो यार इतनी गंदी हालत इन्होंने दिखाई है। एक दिन से इन लोगों ने कुछ भी नहीं खाया, इनको भूखा रखा गया है। कह रहे हैं कि हमको जाने दो या हमें यहाँ पे रख क्यों रखा है तुम लोगों ने, अगर यहाँ पे रखे हुए तो हमें खाना भी दे दो। मतलब इतना ज़्यादा बहुत दयनीय स्थिति इन्होंने दिखाई है। और काफ़ी जगह तो आप इस डॉक्यूमेंट्री को देखते वक्त इमोशनल भी हो जाओगे। फॉर एग्जांपल कि जब इनसे बात हो रही थी तब इन्होंने कहा कि पाँच दिन से नहाए नहीं है। अब नहाने के लिए जहाँ रुकते तो इनको ये डर लगा रहता कि ये पुलिस अधिकारी आएगा, इनको गालियाँ देगा और इनको मार कर वहाँ से भगा देगा। तो ये एक जो इशू इन्होंने बताया और सामने लेकर आए कि भाई हमारे देश के जो मजदूर वर्ग के लोग हैं वो कैसी कैसी परिस्थितियों से निकल कर उस लॉकडाउन में उन्होंने किस किस चीज़ को फेस किया था। आ, साइकिल चला रहे हैं तो साइकिल चलाते वक्त उनको नींद आ रही है, उनके पास खाने को कुछ नहीं है, पाँच पाँच दिन से वो नहाए नहीं है, पुलिस अधिकारी उनके साथ कैसा बिहेव कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सारे पुलिस अधिकारी बहुत गलत व्यवहार कर रहे हैं, कुछ पुलिस अधिकारी इसके अंदर दिखाए गए हैं जो बहुत अच्छे हैं, उन्होंने हेल्प की थी। इन इन सात माइग्रेंट लेबर्स के अलावा बहुत सारे जो माइग्रेंट लेबर्स थे उनको अपनी जगह पे पहुंचाने के लिए बस सर्विसेज या फिर ट्रक वाले को रोक कर उन उनको इनमें बिठाया भी था कि भाई तुम इनको जाते वक्त छोड़ देना, तो बहुत सारी वो हेल्प करते भी नजर आए हैं इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर। बहरहाल अगर आप इस चीज़ को एक बार फील कर कर देखो कि उस वक्त हालात क्या थे लॉकडाउन के दौरान, इन लोगों के पास जो मजदूर वर्ग के लोग हैं इनके पास रहने के लिए पैसे नहीं है, किराया देने के लिए पैसे नहीं है, खाने के लिए पैसे नहीं है, लंबी लंबी लाइनें लग रही हैं खाने तक के लिए। तो मैंने देखा था कि भाई कैसे लोग जो है वो खाने के लिए, उनके पास खाने के लिए नहीं है, पैसे नहीं है उनके पास किराए को देने के लिए, तो मजबूरन उस स्थिति से इनको निकलना पड़ा, उनको जाना पड़ा ना चाहते हुए भी, जहां वो कमाने के लिए इतने टाइम से बैठे हुए हैं वो सब चीज़ें छोड़कर कुछ भी नहीं है। अभी जब इन्होंने इस डॉक्यूमेंट्री के देखने को मिलता है कि भाई इन्होंने अपने घर वालों से रुपए मंगाए कि हमें घर आना है, हमारे पास पैसे नहीं बचे, इस उम्मीद में थे कि भाई कुछ टाइम लगेगा, लेकिन धीरे धीरे जब लॉकडाउन बढ़ा तो इनकी हालत भी बहुत ज़्यादा ख़राब होती चली गई। और सीरियसली जब आप ये डॉक्यूमेंट्री देखोगे पक्का आपकी आंखों में ज़रूर आंसू आ जाएंगे जो इनकी हालत उनको दिखाई गई। तो खासकर वो नहाने वाला जो इन्होंने बताया कि हम पाँच दिन से नहाए नहीं है, खाने के लिए कैसे था, बहुत यार इमोशनल कर देने वाले वो चीज़ें थी। कैसे हमारे लोगों को, हमारे देश के लोगों को कितना ज़्यादा कष्ट सहना पड़ा था, इस डॉक्यूमेंट्री में आपको अच्छे से देखने को मिल जाएगा। तो प्लीज़ जाकर ये डॉक्यूमेंट्री ज़रूर देखें, काफ़ी ज़्यादा अच्छी डॉक्यूमेंट्री है। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।